खुबसूर्थी और जैतुन का तेल खुबसूर्थी और जैतुन का तेल नहीं तो यह तो खाने में और लगाने में इस्तेमाल करते हैं नहीं जी यह खुबसूर्थी के लिए इस्तेमाल होता है रात में जैतुन के तेल को चेहरे पर लगाओ ये जुरियों से निजात देगा और दाग दब्बों को भी दूर करेगा दाग दब्बों के साथ साथ ये चेहरे पर होने वारे एकनिकों ये दानों को भी खतम करता है क्रिंजिंग के लिए तेम कृंटर करती हूं यह मत जैन्थ तक धेरी टेल को थोड़े कॉटन के लगा ऑफ लगाए पूरे चेहरे पर लगाओ कि सौन्स दो क्या तेँ साफ कपने हैं इयर कॉटन से के ततरी साहख कर लो और फिर फेस वाश से या साबुन से जो भी तुमाई मैसर हो उसे धोलो इस तरह राद को भी लगा कर अगर सो जाओगे तो सुबह चेहरा दोने के बाद नर्म मुलाइम हो जाए किसी क्रीम या मॉस्चराइजर की जरूरत नहीं रहेगी पलकों पर लगाओ लंबी होती है बाल भी लंबे होते हैं और बालों में उने वाले खुश्की खतम करता है पंद्रा मिनिट तक मसाज करो और फिर रात भर के लिए छोड़तो सुबह नहा लो अक्सर हम सर्दियों में जिसम पर खुश्की हो जाती है और खारिश होती है कि नहाने से पहले मसाज करो और दस पंद्रा मिनिट बाद नहा लो देखना कासी जिल्द नर्म मुलाइम होगी कि मॉस्चराइजर इस्तिमाल करते हूं ना बालों के लिए कि मॉस्चराइजर नहीं कंडीशनर हाँ वही कंडीशनर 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 इस्तिमाल करते हूं तो वह नहाने के बाद एक चमचा जैतुन का तेल लो एक मग पानी में मिला और बालों में लगा लो बेतरीन कंडीशनर अगर एलो वेरा और जैतुन का तेल मिला कर भी सर में मसाज करोगे ना तो फिर हैलत अंगेज 29 सामने आएंगे कौन सा तेल इस्तिमाल करो यह एक्स्ट्रा वर्जन एक्स्ट्रा वर्जन इस्तिमाल करो हाथों की खुप्सूरती के लिए एक चम्चा जैतुन का तेल लो इसमें थोड़ी से अंड़ी की जर्दी मिला ओ तकरिबना आदी मिला लो और हाथों पर लगा कर दस-पंदा मिनट के लिए छोड़ दो फिर किसी भी सावन से दो लो अल्ला इतने फायदे खुप्सूरती क मुझे और यो पसंद आये तो लाइक शियर और सब्सक्राइब कीचेगा